Welcome to OnlyIAS। आज है 30 july 2020। तो आइए देख लेते हैं आज के Current Affairs MCQs। देखते हैं अपना पहला क्वेश्चन जो कि कुम्हार सशक्तिकरण योजना के बारे में है। पहला स्टेटमेंट ये कहता है कि ये initiative Ministry of Rural Development for empowerment of potter community के लिए लॉन्च किया गया है, मतलब मिनिस्ट्री ऑफ रूरल डेवलपमेंट के द्वारा इसे लॉन्च किया गया है ताकि कंट्री की रिमोटेस्ट लोकेशन में जो पॉटर्स रह रहे हैं उन्हें हेल्प किया जा सके। दूसरा स्टेटमेंट ये है कि इसमें प्रोविज़न है कि जो पॉटर्स हैं उनको ट्रेनिंग दी जाएगी एडवांस्ड पॉटरी के लिए, उनका मार्केट लिंकेज स्टैब्लिश किया जाएगा और एग्जीबिशंस वगैरह भी किए जाएंगे। तो बताइए कौन सा स्टेटमेंट यहाँ पर सही है, कौन सा गलत है। अगर आपने अपना जवाब सोच लिया हो तो चलिए देख लेते हैं। वैसे तो देखिए जो दूसरा स्टेटमेंट है वो तो करेक्ट है, पहला भी सही लग रहा है। अगर पॉटर्स की बात है तो मिनिस्ट्री ऑफ रूरल डेवलपमेंट ये काम कर सकती है, बट ये गलत है क्योंकि मिनिस्ट्री ऑफ रूरल डेवलपमेंट नहीं, रेदर केवीआईसी का ये इनिशिएटिव है, Khadi and Village Industries Commission. Central government ने अभी हाल फिलहाल में 100 इलेक्ट्रिक जो पॉटर व्हील्स हैं उनको 100 ट्रेंड आर्टिशंस को प्रोवाइड करवाया इस योजना के तहत, और ये जो योजना है वो केवीआईसी की है। इस स्कीम में जो पॉटर्स हैं उनको ट्रेन किया जा रहा है कुछ सर्टेन जो स्टेट्स हैं वहाँ से, जिसके बाद उनकी इनकम इन्हेंस हो रही है। ऐसा बताया जा रहा है कि जो एवरेज इनकम उनकी 3000 पर मंथ हुआ करती थी वो बढ़ के 12000 पर मंथ हो गई। पॉटर्स जो चाक है उसे या तो हाथ से या किसी लकड़ी की मदद से घुमाते हैं, जिसमें समय लगता है और ये काफ़ी स्लो प्रोसेस हो जाता है। इलेक्ट्रिक चाक ज़्यादा इफिशिएंटली बर्तन बना सकता है, जो उन्हें प्रोवाइड करवाया जा रहा है। और भी जो नई टेक्नोलॉजीज़ हैं वो उन्हें देने का प्रयास किया जाता है ताकि वो अच्छी डिज़ाइनिंग वगैरह कर सकें या फिर इलेक्ट्रिक चाक का बेहतर तरीके से इस्तेमाल कर सकें। जो अगला प्रश्न है उसमें आपके सामने कुछ ट्राइब और स्टेट्स दिए गए हैं, आपको बताना है कि कौन सा सही सही मैच किया गया है। Angami tribe Nagaland, Siddi tribe Kerala, Bhil tribe Lakshadweep. तो बताइए कौन सा सही तरीके से मैच है, या फिर आपके पास एक ऑप्शन और भी है जिसमें आप ये कह सकते हैं कि कोई भी जो ऊपर के तीन ट्राइब्स हैं उन्हें सही तरीके से मैच नहीं किया गया है। अगर आपने अपना जवाब सोच लिया हो तो चलिए हम बात करते हैं। देखिए ये तीन की तीनों ही ट्राइब्स जो हैं वो न्यूज़ में रही हैं। अंगमी ट्राइब नागालैंड की है, ये सही जवाब है। बाकी ये दो के दोनों ही गलत मैच किए गए हैं। Siddi tribe is from Karnataka और जो भील ट्राइब है ये लक्षद्वीप में नहीं बल्कि इंडिया के नॉर्थ वेस्टर्न पार्ट में पाई जाती है। ये न्यूज़ में क्यों थे ये आप जान लीजिए। देखिए जो यहाँ पर संथाराम बुदना सिद्धि ट्राइब है, जिसे आप पार्टिकुलरली सिद्धि ट्राइब भी कह सकते हैं, इनके एक मेंबर को कर्नाटका की लेजिस्लेटिव काउंसिल में अभी नॉमिनेट किया गया है। जो नागालैंड की सरकार है, ये तो देखिए इनकी बात हो गई कि ये जो ट्राइब है ये कर्नाटका की है, तो कर्नाटका की लेजिस्लेटिव असेंबली में इनको नॉमिनेट किया गया। अब नागालैंड की बात करते हैं। नागालैंड में कई सारी ट्राइब्स हैं जिनके लिए अभी ये कहा गया कि जो डॉग मीट है, जो कुत्ते का मांस होता है, उसके कंजम्पशन पर या सेल पर बैन लगा दिया गया और ऐसा करते वक्त नागा ट्राइब्स के साथ कंसल्ट नहीं किया गया। कई सारे अकाउंट्स ऐसा बताते हैं कि जो कई सारी ट्राइब्स हैं लाइक आओ, आंगमी, रेंगमा, शेमा, लोथा, ये जो और भी कई सारी नागा ट्राइब्स हैं उनके लिए एक बहुत ही इंपॉर्टेंट सोर्स है मीट का डॉग्स। तो अगर उसे बैन किया जा रहा है, उनके साथ कंसल्ट नहीं किया जा रहा है, तो उन, उस पर उन्होंने अपने कंसर्न रेस किए थे। तो यहाँ पर देखिए अंगमी ट्राइब है जो कि नागालैंड से है, ये आपका जो क्वेश्चन है वो सॉल्व होता है। रिसेंटली जो भील ट्राइब्स हैं उन्होंने एक सेपरेट भील स्टेट की डिमांड करी राजस्थान, मध्य प्रदेश और गुजरात के कुछ जिलों को मिलाकर। ये जो ट्राइब है ये राजस्थान, गुजरात, मध्य प्रदेश और महाराष्ट्र इन लोकेशंस पर पाई जाती है। अंगमी ट्राइब के बारे में बात करें तो एक नागा एथनिक ग्रुप से बिलोंग करती है जो कि नागालैंड में नॉर्थ ईस्ट रीजन में आपको मिलेगी। जो अंगमी नागाज हैं वो कोहिमा डिस्ट्रिक्ट और दीमापुर डिस्ट्रिक्ट जो नागालैंड का है वहां पर पाए जाते हैं और ये स्टेट ऑफ मणिपुर में भी एक एथनिक ग्रुप के रूप में रिकॉग्नाइज किए गए हैं। अगला क्वेश्चन गवर्नर की डिस्क्रिशनरी पावर से एसोसिएटेड है। तीन स्टेटमेंट आपके पास हैं, आपको बताना है कौन सा सही है कौन सा गलत है। पहला स्टेटमेंट ये कहता है कि अगर किसी गवर्नर के पास जहां पर वो काम कर रहे हैं किसी स्टेट में, उसके अलावा किसी एडिशनल यूटी के एडमिनिस्ट्रेशन की जिम्मेदारी दे दी जाती है तो वो उसके विषय में अपने डिस्क्रिप्शन पे वर्क कर सकते हैं। दूसरा स्टेटमेंट ये बोलता है कि वो प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया के लिए किसी भी बिल को कंसिडरेशन के लिए रिजर्व कर सकते हैं बिना काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स की एड एंड एडवाइस के। और तीसरा स्टेटमेंट ये बोलता है कि वो हाउस को सम्मन, प्रोरोग और डिसॉल्व कर सकते हैं अपने हिसाब से, हिज और हर ओन, बिना किसी रिकमेंडेशन के या फिर कंसल्टेशन के। तो बताइए कौन सा स्टेटमेंट सही है कौन सा गलत है, इनमें से कौन सा उनका डिस्क्रिशनरी पावर है कौन सा नहीं है। अगर आपने अपना जवाब सोच लिया हो तो चलिए बात करते हैं। यहाँ पर पहला और दूसरा स्टेटमेंट तो करेक्ट है, लेकिन ये तीसरा स्टेटमेंट इनकरेक्ट है। हाउस को सम्मन, प्रोरोग या रिजॉल्व करते वक्त उन्हें काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स के एड एंड एडवाइस की आवश्यकता पड़ती है। आपका सही जवाब ये होगा वन एंड टू ओनली। अब ऐसा केवल किताबी बातों से हम जस्टिफाई करने का प्रयास नहीं कर रहे हैं, rather Nabam Rabia versus deputy speaker 2016 का एक केस आया था जहां पर सुप्रीम कोर्ट ने इस बात को स्पेसिफाई किया था कि गवर्नर जो हैं वो अपनी मर्जी से जो हाउस है उसे सम्मन या प्रोरोग नहीं कर सकते, उसके लिए उन्हें कैबिनेट की एड एंड एडवाइस की आवश्यकता पड़ेगी। यद्यपि कुछ क्षेत्रों में उनके पास डिस्क्रिशनरी अधिकार होते हैं, जैसे कि वो प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया के लिए बिल रिजर्व कर सकते हैं, वो प्रेसिडेंट रूल को रिकमेंड कर सकते हैं, उन्हें कोई एडिशनल यूटी का चार्ज मिला है तब वो अपने डिस्क्रिशन का इस्तेमाल कर सकते हैं। आसाम, मेघालय, त्रिपुरा, मिजोरम के जो ट्राइबल डिस्ट्रिक्ट काउंसिल्स हैं, ऑटोनॉमस ट्राइबल डिस्ट्रिक्ट काउंसिल, उन्हें कितना अमाउंट दिया जाएगा इस बारे में। इसके अतिरिक्त वो अपने स्टेट के चीफ मिनिस्टर से एडमिनिस्ट्रेटिव और लेजिस्लेटिव अफेयर्स में इंफॉर्मेशन भी मांग सकते हैं। ये सब उनकी डिस्क्रिशनरी पावर हैं। अगले क्वेश्चन में आपको ये बताया गया है कि इंडियन रेलवे दुनिया की फर्स्ट इलेक्ट्रीफाइड टनल कंस्ट्रक्ट कर रहे हैं जो कि डबल स्टेक कंटेनर्स कैरी करने में कैपेबल होगी, जब एक कंटेनर के ऊपर दूसरा रख दिया जाता है। आपको ये बताना है कि ये किस माउंटेन रेंज को काटकर बनाया जा रहा है, वेस्टर्न घाट, धौलाधर, अरावली या फिर सतपुड़ा। टनल है तो किसी न किसी माउंटेन रेंज को काटा जा रहा होगा। फैक्चुअल क्वेश्चन है, अगर आपने पढ़ा होगा तो आप अपना जवाब भी सोच चुके होंगे। सही जवाब सी है, अरावली।
इसे वेस्टर्न डेडिकेटेड फ्रेट कॉरिडोर के तहत हरियाणा में बनाया जा रहा है। ये एक किलोमीटर लंबी टनल होगी जो कि गुड्स को कैरी करेगी। ये मेवात और गुड़गांव को आपस में कनेक्ट करती है। Dedicated freight corridor corporation of India limited इसे तैयार कर रही है। जो अरावली रेंज है वो दिल्ली, सदर्न हरियाणा और राजस्थान और इसके कुछ हिस्से गुजरात में भी जाते हैं। यहाँ पर पाई जाने वाली एक रेंज है। इसकी हाईएस्ट पीक गुरु शिखर है। जो अगला प्रश्न है वो अमरैंथस के बारे में है। पहला स्टेटमेंट ये बोलता है कि ये कुछ छोटी मछलियों का एक ग्रुप है जो कि पेनिनसुलर इंडिया के रिवर्स में पाई जाती हैं। दूसरा स्टेटमेंट ये बोलता है कि इनमें हाई न्यूट्रिशनल वैल्यू होती है जो कि इनके अंदर पाई जाने वाले एंथोसाइनिन की प्रेजेंस की वजह से होती है। तो बताइए कौन सा स्टेटमेंट यहाँ पर सही है, कौन सा गलत है। तो चलिए, अगर आपने अपना जवाब सोच लिया हो तो यहाँ पर जो सही जवाब है वो है बी। केवल दूसरा स्टेटमेंट ही करेक्ट है। पहला स्टेटमेंट इनकरेक्ट इसलिए है क्योंकि ये कोई स्मॉल फ्रेश वाटर फिशेस नहीं है, रदर ये एक प्रकार का प्लांट है। तो इतना तो हम पढ़ ही सकते हैं कि ये प्लांट है या फिर फिशेस हैं। ये पेनिनसुलर प्लांट्स हैं जो कि केरला में डिस्कवर किए गए हैं। न्यूट्रिशनल वैल्यू इनकी ज़्यादा होती है जो कि एंथोसाइनिन की वजह से होती है। ये एक पिगमेंट है जो इस प्लांट में पाया जाता है जो इसको पर्पल कलर भी देता है। इस प्लांट का जो स्टेम होता है वो हैरी और पर्पल कलर का होता है। इन इमेजेस में आप इन्हें देख सकते हैं। जो अगला प्रश्न है वो डीपी सिंह कमेटी के बारे में है। हाल ही में इसे कंस्टिट्यूट किया गया गाइडलाइन देने के लिए। किस क्षेत्र में गाइडलाइन देने के लिए इनको बनाया गया है या किससे ये संबंधित है आपको बताना है। Financial sustainability, education, digital payment या फिर टूरिज्म। बताइए क्या है आपका जवाब। अगर आपने अपना जवाब सोच लिया हो तो इसका सही जवाब जो है that is B, इन्हें एजुकेशन के लिए बनाया गया है। इंडिया से कई सारे स्टूडेंट्स विदेशों में पढ़ने जाते हैं, इसकी वजह से इंडिया से जो डॉलर है वो भी विदेशों में जाता है फीस के रूप में या स्कॉलरशिप के रूप में। अगर वो इंडिया में पढ़ेंगे तो काफ़ी पैसे बच जाएंगे, हमारा फॉरेक्स बचेगा। इसके लिए इंडिया की एजुकेशन क्वालिटी में क्या-क्या बदलाव करने चाहिए या फिर क्या-क्या इंप्रूवमेंट्स करने चाहिए, इसी को एसेस करने के लिए डीपी सिंह जो कि यूजीसी के चेयरमैन हैं, उनकी अध्यक्षता में इस कमेटी का गठन किया गया है। जो अगला प्रश्न है उसमें ये कहा गया है, आपसे ये पूछा गया है कि आखिर सेंट्रल बैंक्स और जो गवर्नमेंट्स हैं वो करेंसी स्वैप एग्रीमेंट में किसी भी फॉरेन काउंटर पार्ट के साथ क्यों इंगेज होते हैं। Why is the question. पहला स्टेटमेंट ये है short term foreign exchange liquidity requirement को पूरा करने के लिए। दूसरा ये है कि एडिक्वेट फॉरेन करेंसी का जो एक फ्लक्चुएशन होता है या बैलेंस ऑफ पेमेंट का जो क्राइसिस है उसे अवॉइड करने के लिए जब तक कि कोई लॉन्गर अरेंजमेंट नहीं बन जाता, ऐसे स्वैप एग्रीमेंट का सहारा लिया जाता है। बताइए कौन सा स्टेटमेंट यहां पर सही है और कौन सा गलत है। अगर आपने स्वैप एग्रीमेंट के बारे में पढ़ा होगा जो कि अक्सर न्यूज में रहता है तो आपने अपना जवाब भी सोच लिया होगा। यहां पर दो के दोनों ही स्टेटमेंट करेक्ट हैं। देखिए स्वैप एग्रीमेंट आप कई बार न्यूज में तो इसीलिए है क्योंकि आरबीआई अभी एग्री कर गया है 400 मिलियन डॉलर के करेंसी स्वैप फैसिलिटी के लिए श्रीलंका के साथ, जो कि नवंबर 2022 तक एप्लीकेबल रहेगा। स्वैप एग्रीमेंट आप कई बार पढ़ते हैं लेकिन आप समझ नहीं पाते हैं कि ये है क्या। अगर आप पढ़ते हैं तो काफ़ी टेक्निकल लगता है, बट है ये बड़ा आसान। सिंपल करके आपको बताता हूँ। ये अमेरिका है और ये इंडिया है। अमेरिका में एक कंपनी ए है, वो अपनी किसी एक ब्रांच जो इंडिया में है उसमें पैसे इन्वेस्ट करना चाहती है और इसके लिए सपोज करिए इन्हें सौ रुपये चाहिए। एक तरीका तो ये है कि ये इंडिया में सौ रुपये का लोन ले ले, लेकिन वो महंगा मिल रहा है। और दूसरा विकल्प ये है कि ये अमेरिका में ही सौ रुपये का सस्ता लोन ले लें जो उन्हें डॉलर में मिलेगा और उसे इंडिया में भेज दें। अब इसके दो प्रॉब्लम हो सकती है। एक तो अमेरिका से डॉलर इंडिया में आएगा, मतलब उनका बैलेंस ऑफ पेमेंट में, मतलब अमेरिका के पास इनफ डॉलर्स हैं, किसी दूसरे कंट्री के आप पर्सपेक्टिव से देखेंगे तो प्रॉब्लम हो सकती है। दूसरा, अगर फॉरेक्स में कोई फ्लक्चुएशन आया तो वो यहां से ज़्यादा पैसे भेजेंगे लेकिन यहां कम पहुंचेगा, ठीक है। यही केस सेम इंडिया के साथ हो सकता है। इंडिया में एक कंपनी आई है जो कि अपनी किसी आई सब्सिडरी कंपनी में अमेरिका में इन्वेस्ट करना चाहती है। सेम केस उनके साथ है, वो यहां से पैसे भेजेंगे तो पहले तो इंडिया से डॉलर चला जाएगा और दूसरा अगर फ्लक्चुएशन आया फॉरेक्स में तो वो यहां से ज़्यादा पैसे भेजेंगे और वहां पर उन्हें कम पैसे मिलेंगे। इस प्रॉब्लम को अवॉइड करने के लिए वो एक सिंपल सा सोल्यूशन ये निकालते हैं कि एक स्वैप एग्रीमेंट कर लेते हैं। स्वैप एग्रीमेंट में होता यह है कि जो कंपनी ए है वो इंडिया की कंपनी आई से ये कहती है कि आप इंडिया में लोन लेकर मेरी कंपनी को दे दीजिए और हम यहां अमेरिका में लोन लेके आपकी कंपनी को दे देंगे। जो इंटरेस्ट हम आपकी कंपनी के लिए चुकाएंगे वो आप हमें दे देना और जो इंटरेस्ट आप हमारी कंपनी के लिए चुकाएंगे वो हम आपको दे देंगे। इस प्रकार के स्वैप एग्रीमेंट अरेंजमेंट में ला दिए जाते हैं। कई बार इसका एक पार्टिकुलर अमाउंट भी सेट कर देती है सरकार कि इतने अमाउंट का अगर कोई लोन वहां पे हमारी कंपनी लेना चाहती है तो आप दे दीजिए, इतने अमाउंट में हम दे देंगे। तो इस प्रकार के एग्रीमेंट इन उद्देश्यों से किए जाते हैं। उम्मीद है कि आपको थोड़ी सी आसानी हो गई होगी समझने में। जो अगला प्रश्न है वो रोपेक्स के बारे में है, कई बार न्यूज में देखा जाता है, है क्या आपसे पूछा गया है। इलेक्ट्रिक व्हीकल है, इलेक्ट्रिक व्हीकल चार्जिंग स्टेशन है या फिर फेरी सर्विस है, नैनो सैटेलाइट है जो कि पोल्यूशन को मॉनिटर करेगा, या एग्रीकल्चरल एंड फार्मिंग सर्विस है। बताइए क्या है। अगर आपने अपना जवाब सोच लिया हो तो चलिए मैं बता देता हूं, एक प्रकार की फेरी सर्विस है। फेरी सर्विस का मतलब एक ऐसे शिप के साथ होता है या पानी का जहाज आप कह सकते हैं जिसमें आप अपनी व्हीकल के साथ चढ़ सकते हैं और वो आपको किसी दूसरी जगह पे पहुंचा देगा। मिनिस्ट्री ऑफ शिपिंग ने अभी एक roll on and roll off cum passenger ferry service launch किया रोपेक्स नाम से, जो कि महाराष्ट्र में मुंबई को मांडवा से जोड़ेगा। देखिए इसके बीच की जो मुंबई से मांडवा की दूरी है वो 110 किलोमीटर की है। बाई रूट जाने में आपको या लैंड रूट से जाने में चार घंटे का समय लगता है, जबकि वाटरवेज में डिस्टेंस केवल 18 किलोमीटर की है। ये पानी के जहाज या ये जो फेरी है ये स्लो भी चलेगी तब भी एक घंटे में आपको पहुंचा देगी। इससे समय भी बचेगा और पोल्यूशन भी कम होगा। जो अगला प्रश्न है वो मैपिंग पर है, ब्रह्मपुत्रा रिवर के बारे में है। यहाँ पर कुछ स्टेटमेंट आपको दिए गए हैं, आपको बताना है कि कौन सा स्टेटमेंट इनकरेक्ट है। पहला स्टेटमेंट ये कहता है कि ये नाइन्थ लार्जेस्ट रिवर है, वाटर डिस्चार्ज के हिसाब से और फिफ्टींथ लॉन्गेस्ट है। दूसरा ये कहता है कि इसकी जो मेजर राइट बैंक ट्रिब्यूटरीज हैं वो लोहित, धनसिरी और कालांग हैं। तीसरा स्टेटमेंट ये बोलता है कि ये दुनिया की कुछ ऐसी नदियों में से है जहां पर टाइडल बोर देखने को मिलता है। और चौथा स्टेटमेंट ये है कि इसमें एक ब्रेडेड चैनल आपको मिलेगा जो कि बहुत सारा सील्ट सिल्ट कैरी करता है, जिसकी वजह से काफ़ी मेंडरिंग देखने को मिलती है, मतलब नदियां कुछ इस तरीके से घूमती हैं। तो बताइए कौन सा स्टेटमेंट यहाँ पर इनकरेक्ट है, इनकरेक्ट आपसे पूछा गया है। इसका सही जवाब बी है, बिकॉज ये इसकी राइट बैंक नहीं रेदर लेफ्ट बैंक ट्रिब्यूटरीज हैं। आपको पता होना चाहिए कि उनकी कौन सी ट्रिब्यूटरी लेफ्ट बैंक है और कौन सी राइट बैंक है। तो राइट बैंक ट्रिब्यूटरीज में सुबनसिरी, कामेंग, मानस, संकोश, बेकी, रायडक, जलधाका और तीस्ता रिवर मिलेंगी। बाकी जो बातें वहां पर आपको बताई गई हैं वो सही हैं। यहाँ पर आपको एक आइलैंड भी मिलता है, चूंकि जब ये डिब्रूगढ़ के पास पहुंचती हैं तो इनकी विड्थ लगभग 16 किलोमीटर की हो जाती है। बीच में कई सारे आपको आइलैंड्स मिलते हैं। तो ये दुनिया का सबसे बड़ा रिवरीन आइलैंड है और इंडिया का पहला आइलैंड डिस्ट्रिक्ट भी है, जिसे आप मजुली के नाम से जानते हैं। ब्रह्मपुत्रा नदी अपने फ्लड्स के लिए जानी जाती है। यहाँ पर टाइडल बोर भी देखने को मिलता है। टाइडल बोर में होता ऐसा है कि जब ये समंदर के नज़दीक में पहुंचती हैं और समंदर में टाइड आता है तो जब लहरें उठती हैं तो वो किनारों की ओर आती हैं। किनारों की ओर जब वो आती हैं तो वैसे भी स्वेलो वाटर होने की वजह से उनकी ऊंचाई बढ़ने लगती है और जब वो नदी के फ्लो से टकराती हैं तो उनका पानी और भी ऊंचा उठ जाता है और एक दीवार की तरह बन जाता है। तो हम इसे टाइडल बोर कहते हैं। ठीक है, यहाँ पर देखिए मैप में दिखाया गया है उनकी टेरिटरीज के बारे में ब्रह्मपुत्रा की। जो अगला क्वेश्चन है, यहाँ पर दो स्टेटमेंट हैं ब्रह्मपुत्रा नदी से संबंधित। पहला स्टेटमेंट ये बोलता है कि ब्रह्मपुत्रा नदी का जो ओरिजिन है वो चेमा युंगडुंग ग्लेशियर के पास है, कैलाश रेंज में। और दूसरा ये है कि मरियम ला जो है वो सेपरेट करता है ब्रह्मपुत्रा का जो सोर्स है उसे मानसरोवर लेक से। बताइए कौन सा स्टेटमेंट सही है, कौन सा गलत है। यहाँ पर दो के दोनों ही स्टेटमेंट करेक्ट हैं। देखिए, इसे सांगपो रिवर के नाम से जाना जाता है तिब्बत में, ब्रह्मपुत्रा सियांग और दिबांग के नाम से, दिहांग के नाम से इंडिया में, और बांग्लादेश में जमुना के नाम से जाना जाता है। बाकी ओरिजिन के बारे में जो बताया गया है वो सही है। ठीक है, कुछ कोर्सेस OnlyIAS पे अवेलेबल है, like dedicated prelims programme, PSIR sociology optional और Current Affairs की टेस्ट सीरीज बहुत जल्द आपके लिए अवेलेबल होगी। इन्हें आप video dot onlyias dot in पे जाके एक्सेस कर सकते हैं। कल के मैपिंग के पार्ट में हम रिवर्स पे ही क्वेश्चन रखेंगे, बट मैं आपको एक स्पेसिफिक रिवर के बारे में अब नहीं बताऊंगा, क्योंकि गंगा और ब्रह्मपुत्रा रिवर सिस्टम तो काफ़ी बड़े थे, इनमें आपको काफ़ी कुछ पढ़ना पड़ सकता था, लेकिन अब एक रिवर के बारे में दो चार इन्फॉर्मेशन है और वो भी मैं आपको बता दूं तो फिर मतलब नहीं निकलेगा। आप इंडिया की सारी रिवर्स कवर करके रखिएगा, हम किसी भी रिवर से आपसे प्रश्न पूछेंगे और वो आपको सॉल्व करना होगा। तो इस सेशन में बस इतना ही। अपना स्कोर कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। Thank you very much.